दोस्तों, आज के इस Video Me हम बात करेंगे कि किस तरह से आप जो है घर बैठे ही ऑनलाइन अपनी बेटी के Sukanya Samriddhi Account में पैसे जमा कर सकते हो। तो इस Video में मैं आपको IPPB यानी इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक के द्वारा जो है किस तरह से हम बेटी के Sukanya Samriddhi Account में ऑनलाइन पैसे घर बैठे ही जमा कर सकते हैं। आपको क्या करना है, इसके लिए Post Office में जाके, Post Office का ही एक बैंक होता है IPPB India post payment bank, उसमें आपको अकाउंट ओपन करवाना है। उसके द्वारा आप Post Office की RD, P, PPF, Sukanya Samriddhi कई स्कीम में जो है ऑनलाइन घर बैठे ही पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हो। ऑनलाइन पैसे ट्रांसफ़र करने के लिए आपने आपके फ़ोन में जो IPPB यानी इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक की जो ऐप को इंस्टॉल कर रखा है, सबसे पहले आपके पास अगर ये ऐप नहीं है तो आपको जो है नियरेस्ट Post Office में जाके इसमें अकाउंट ओपन करवा लेना है। इसके द्वारा आप Post Office की RD, इसके बाद में PPF, Sukanya Samriddhi, PLI, इसमें जो है बड़ी ही आसानी से जो है पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हो। तो मैंने मेरे फ़ोन में जो IPPB India post payment bank की जो ऐप मैंने इंस्टॉल कर रखी है, सबसे पहले मैं ऐप को ओपन कर लेता हूँ। ऐप को ओपन करने के बाद में इसमें जो आपने एम पिन सेट कर रखा है, एम पिन डाल देना है। जैसे ही आप इस ऐप में एम पिन डालोगे तो ऐप का इंटरफेस जो है इस तरह से आपके सामने खुल के शो हो जाएगा। इसमें आपके IPPB account में कितने रुपये वो भी शो कर देगा। आप इसके द्वारा मिनी स्टेट भी चेक कर सकते हो और फंड ट्रांसफ़र किसी को पैसे भी ट्रांसफ़र कर सकते हो। यानी जैसे हमारे पास बैंकों की जो ऐप होती है मोबाइल बैंकिंग सेम वैसे ही है। तो इसके लिए आपको Post Office जाके फिर Post Office की सेविंग स्कीम में पैसा जमा करना ये ज़रूरत नहीं, इसी के द्वारा कर सकते हो। अभी इसके लिए माई सर्विस में आपको एक ऑप्शन मिल जाएगा Post Office सर्विसेज का, तो जहां पर मैंने राउंड सर्किल कर रखा तो इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करोगे, क्लिक करते ही आप देख सकते हो नेक्स्ट पेज इस तरह का आ जाएगा। इसमें सबसे पहले Post Office का जो सेविंग बैंक अकाउंट होता है उसमें पैसे जमा कर सकते हो, RD में कर सकते हो, PLI में कर सकते हो, PPF में कर सकते हो। और इसके बाद में ऑप्शन दिया हुआ है Sukanya Samriddhi Account, यानी Sukanya Samriddhi Account में भी जो है आप इसके द्वारा पैसे घर बैठे ही जमा कर सकते हो। तो जहां पर मैंने एरो मार्क किया है यही Sukanya Samriddhi का ऑप्शन है। तो अभी पैसे जमा करने के लिए इसके ऊपर क्लिक कर देना। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करोगे इस तरह का पेज आ जाएगा, SSA account number और DPID, यानी पासबुक में आपको आपका जो Sukanya Samriddhi का अकाउंट नंबर है वो मिल जाएगा और पासबुक में ही आपको जो है DPID है वो मिल जाएगा। अगर आपने पहले इससे पेमेंट किया है तो नीचे जो है आपको मिल जाएगा। इसके बाद में इसको आपको फिलअप कर लेना। जैसे ही आप फिलअप करोगे, फिलअप करते ही नेक्स्ट पेज इस तरह से खुल के शो हो जाएगा। इसमें जि, जिस भी बेटी के नाम से अकाउंट होगा सबसे पहले ऊपर जो है बेटी का नाम आ जाएगा। इसके बाद में DOP customer ID, इसमें जो कस्टमर ID है वो शो कर देगी। इसके बाद में इसमें जो है लिमिट है हमारी Sukanya Samriddhi की वो भी शो कर देगी। जैसे डिपॉजिट लिमिट, तो इसमें आप कम से कम सौ रुपये और मैक्सिमम जो है डेढ़ लाख रुपए तक इसमें जो है पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हो। फिर अगर हमने पहले इस ऐप का यूज़ करके और हमने पैसे जमा किए हैं Sukanya Samriddhi में, तो वो भी आपको यहाँ पर जो है इसमें शो कर देगा कि आपने जो है पहले इससे कितने रुपए इस ऐप के द्वारा अभी तक जो है इसमें डिपॉजिट किए हैं। अगर आपकी कोई लेट फीस लग रही होगी तो वो भी इसमें जो है शो कर देगा। तो इस तरह से इसमें सब कुछ शो कर देगा। ऊपर आपका अकाउंट Sukanya Samriddhi का एक्टिव है कि इनएक्टिव है वो भी आपको इसमें जो है शो कर देगा। अभी इसमें पैसे हमारे को ट्रांसफ़र करने के लिए जो डिपॉजिट अमाउंट का ऑप्शन है, इसमें आपको जितने रुपए ट्रांसफ़र करने हैं वो अमाउंट हमारे को जो है फिलअप कर देना है। नोट करके भी इसमें लिखा हुआ है कि पैसे हमारे को जो है पचास के मल्टीप्लाई यानी फिफ्टी के मल्टीप्लाई ही पैसे, यानी पचास, सौ, डेढ़ सौ, दो सौ, ऐसे नहीं है कि दस, बीस, तीस ऐसे नहीं है, वो करके और कंफर्म कर देना। फिर एक बार आपके सामने इस तरह का पेज आ जाएगा, इसको आपको चेक कर लेना है। चेक करने के बाद नीचे जो कन्फर्म का ऑप्शन दिया हुआ है आपको इस पेज को जो है कन्फर्म कर देना है। तो जैसे ही मैं इस पेज को कंफर्म कर देता हूँ, पेज थोड़ा सा लोड होगा और हमारे रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर जो Sukanya Samriddhi में रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उसके ऊपर आपको एक जो है सिक्स डिजिट की जो ओटीपी है वो ओटीपी प्राप्त हो जाएगी। तो मेरे फ़ोन में भी ओटीपी आ गई है। ओटीपी के जो बॉक्स बने हुए हैं इसमें मैं ओटीपी को इंटर कर देता हूँ और नीचे जो है कैंसिल का ऑप्शन दिया हुआ है, सॉरी सबमिट का ऑप्शन दिया हुआ है, तो सबमिट कर देता हूँ। तो जैसे ही मैं इसको सबमिट करूँगा, देख सकते हो आप पेमेंट सक्सेसफुल है, जितने रुपए आपने डाले थे वो। इसके बाद में IPPB ट्रांजैक्शन आईडी सब कुछ जो है इस तरह से शो कर दिया। तो दोस्तों इस तरह से आप बहुत ही आसानी से जो है IPPB जो इंडिया पोस्ट पेमेंट बैंक की मोबाइल बैंकिंग की ऐप है उसका यूज़ करके और आई इसमें Sukanya Samriddhi में आसानी से घर बैठे ही जो है पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हो। इसके बाद में अगर आपके पास ये ऐप है तो आप जो है इसके द्वारा अगर आपकी Post Office में आरडी है तो उसमें पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हो, पीएलआई स्कीम है तो पीएलआई में भी कर सकते हो, और अगर अपनी पीपीएफ यानी पब्लिक प्रोविडेंट फंड में ले रखा है स्कीम तो उसमें भी पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हो। तो दोस्तों ये बहुत ही अच्छी ऐप है, आप इसका यूज़ करें और घर बैठे ही अपना जो है ये प्रोसेस करें। फिर भी आपको Post Office की स्कीम के रिगार्डिंग जो कोई भी क्यूरी हो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, मैं जितना हो सकेगा पूरी हेल्प करूंगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, थैंक यू.